हेलो एवरिवन आज हम बनाने वाले हैं क्रोव तो उसके लिए मैटेरियल चाहिए टू ब्लैक सर्कल वन डिफरेंट सर्कल अब ग्रे कलर भी यूज कर सकते हो तू आइस और कुछ कटिंग समारे पास है और यह तू पेपर शीटा में चाहिए स्मॉल पिसेज तो लेट्स वी टेक डिफरेंट सर्कल जो हमने डिफरेंट कलर का सर्कल बनाया है उसको हम लेते हैं और उसको हम हाफ फोल्ड करते हैं में सैमी सर्कल में हम उसको फोल्ड करते हैं तो देखे यह हमने फोल्ड कर दिया है अब हम क्या करेंगे पैंसिल की हैल्प से हम इसको ड्रो करने वाले ह तो यहां से हम इस तरह से हम ड्रो करेंगे डियर तो देखिए यह ड्रो हो गया सीजर की हेल्प से हम यहां से कट करने वाले हैं तो इस तरह से आप इसको कट कीजिए कि यह हमारा कट हो गया है अब जब हम इसे ओपन करेंगे तो हम इसको सेंटर से भी कट करके अलग अलग पीशेज करेंगे तो देखिए हमारे पास यह तो पीशेज आ गये हैं नाओ हमारे पास ब्लैक कलर के उनको हम इस तरह से पेस्ट करें गेंजसी कि हैल्स् terrorist करना है तो पो सेनँ जस्त, इसके ऊपर ऐसे पुट करना है और सिंप्ली पेस्ट करना है दो जो विंगस हैं हमारे पास वह कि हमें इसके हाफ में इस तरह से पेस्ट करने हैं तो आप पहले रख कर देख लीजिए कहां आ रहे हैं और फिर फैविकॉल की हैल्प से आप वहाँ पर उसको पेस्ट कर दीजिए सेम एज इटीज हम यहाँ पर भी सेकिंड विंग्स को भी पेस्ट करेंगे तो डियर यह हमारा पेस्ट हो गया है अब हमारे पास इंपली जो टू आइज हमने ड्रो की थी हम वो यहाँ पर पेस्ट करेंगे इस तरह से हमें पेस्ट करनी है डियर नहीं है इस तरह से हमें पेस्ट करनी है डियर नेक्स्ट हमारे पास जो टू विंग्स हमारे पास हैं देखे यह जो हमने जो फ्रिल कट की हुई है पीसेज उनको हम पेस्ट करने वाले हैं तो यह हमारी क्रो के हैड पर हम पेस्ट करेंगे तो आप इस तरह से पेस्ट कीजिए सेकिंड को भी हम ऐसे ही पेस्ट करने वाले हैं अब हमारे पास जो टू पीसीज और हैं हम उनका हाफ फॉल्ड करेंगे और हम उसकी बीक बनाएंगे क्रॉ की तो ये देखिए हमने प्लॉट साइड से बीक बनाई है अब काणि को इसको भी हम ऐसे ही बन साइड से फेरी न कर यहां पर पेस्ट करेंगे हैं यह पेस्ट हो गया है सैकिंड जो हमारे पास एक पीस और है झालर का तो उसको भी हम आसे हम फोल्ड करेंगे और इसको open side से same triangle shape में cut करेंगे और two अलग-अलग pieces हम निकालेंगे ताकि इसकी हम legs बना सकें तो हमें जस्ट यहाँ पर इस तरह से इसको put करना है तो हम इसको ऐसे ही paste करते हैं तो यह हमारा paste हो गया है दोनों legs को हम ऐसे ही paste करेंगे अब हमारे पास यह जो extra आपको दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर legs में extra है तो हम उसको circle shape में cut कर देते हैं same means जो extra हमारे पास निकला हुए हम उसको cut कर देते हैं और marker की help से हम same यहाँ पर two dot लगाते हैं और ऐसे ही legs पनाते हैं तो देखें हमारा यह crow ready हो गया है I hope you like it thank you कर दो